आज हम बनाने वाले हैं एक ऐसा पराठा जो आपको पराठा और पिज़्ज़ा दोनों का टेस्ट देगा। आप इस पराठे को लंच, ब्रेकफास्ट, डिनर कभी भी इंजॉय कर सकते हैं। आज हम बनाने वाले हैं स्वीट कॉर्न चीज़ पराठा, इसीलिए आप इसको pizza paratha भी बोल सकते हैं। ट्रस्ट में ये पराठा बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस बन सकता है। आप बच्चों के लंच बॉक्स में इसको दे सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं आज के हमारे इस स्वीट कॉर्न चीज़ पराठा की रेसिपी को। तो स्वीट कॉर्न चीज़ पराठा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक कप बॉइल्ड स्वीट कॉर्न लिए हैं और यहाँ पे मैं यहाँ पे इनको मिक्सर जार में डाल के ना हल्का सा इनको हमें ग्राइंड करना है। तो यहाँ पे पल्स मोड में हमें इनको ग्राइंड कर लेना, एकदम इसका प्योर टाइप नहीं बनाना है, हल्का सा दरदरा टेक्सचर ही रहे, इतना ही हमें इसको ग्राइंड करना है। आप चाहें तो इसको चॉपर में भी चॉप कर सकते हैं। तो आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं, हमने इसको हल्का सा पल्स मोड में इस तरह से ग्राइंड कर लिया है। और इसी के साथ हम इसमें ऐड करेंगे दो चम्मच के करीब रफली चॉप की हुई शिमला मिर्च। तो शिमला मिर्च ऐड करना ऑप्शनल है। दो चम्मच के करीब हम इसमें रफली चॉप अनियन ऐड करेंगे, थोड़े से गार्लिक ऐड करें रफली चॉप करके, एक ग्रीन चिली ऐड करेंगे हम यहाँ पे रफली चॉप की हुई। इसी के साथ हम ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच के करीब चिली फ्लेक्स और आधा छोटा चम्मच ही हम यहाँ पे ऑरिगेनो ऐड करेंगे, आधा छोटा चम्मच ब्लैक पेपर पाउडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर देंगे और खूब सारा हरा धनिया डालेंगे अब हम इसमें। और क्योंकि हम स्वीट कॉर्न चीज़ पराठा बना रहे हैं तो अब हम ऐड करेंगे चीज़। तो आधा कप के करीब मैंने यहाँ पे मोज़रेला चीज़ ली है, आपके पास जो भी चीज़ हो आप इसमें यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि इन सारी चीज़ों की वजह से ही ना इसका जो टेस्ट है ना एकदम पिज़्ज़ा की तरह ही आने वाला है। और यहाँ पे इन सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो ये पराठा के लिए हमारी स्टफिंग बनके तैयार है। तो चलिए पराठा बनाना शुरू करते हैं। तो पराठा बनाने के लिए मैंने आटा पहले ही लगा लिया था। हम लोग नॉर्मली जो रोटी बनाने के लिए आटा लगाते हैं, बस आटे में थोड़ा सा नमक डाल के मैंने आटा लगा लिया था और कुछ भी ऐड नहीं किया है हमने आटे में। तो यहाँ पे हम एक लोई लेंगे और इसको हम बेल थोड़ा सा सूखा आटा से डस्ट करके ना यहाँ पे हम इसको बेल लेते हैं। तो मैं यहाँ पे स्क्वायर शेप में पराठा बनाने वाली हूँ। आप यहाँ पे गोल, ट्रायंगल या आपको जैसे भी शेप में पसंद हो आप पराठा बना के तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पे पहले हमने इसको इस तरह से बेल लिया है और अब हमारी जो स्टफिंग है ना वो हम यहाँ पे बीच में रखेंगे। तो हम दो से तीन चम्मच अच्छी क्वांटिटी में यहाँ पे इसमें स्टफिंग डाल देते हैं और इसको हम स्पून से ना थोड़ा सा फैला देंगे। तो इससे क्या होगा कि जो स्टफिंग है ना वो पराठे में हर एक जगह अच्छे से जाएगी, पराठा हमारा एकदम भरा भरा बन के तैयार होगा। तो स्टफिंग लगाने के बाद अब हम यहाँ पे इसको फोल्ड करेंगे। तो हम इसको दोनों साइड से इस तरह से उठा के फोल्ड कर लेते हैं और इसके दूसरे वाले साइड्स को भी हम इस तरह से फोल्ड करेंगे, क्योंकि मैं यहाँ पे स्क्वायर शेप में पराठा बना के तैयार करने वाली हूँ।
और अब हम इसमें फिर से सूखा आटा डस्ट करेंगे और इसको हाथ से ना थोड़ा सा पहले हम फ्लैट कर लेंगे, उसके बाद हमें इसको बेलन से बेलना है। तो यहाँ पे थोड़ा सा मैंने यहाँ पे देखिए आप इसको फ्लैट कर लिया है, उसके बाद चलिए अब हम इसको बेल लेते हैं। तो यहाँ पे हम बेलेंगे भी बहुत हल्के हाथ से इसको। तो बेलने से पहले अब हम यहाँ पे लगा देंगे, मैंने थोड़े से जो वाइट वाले तिल आते हैं वो लगा दिए हैं। आप यहाँ पे जो ब्लैक वाले तिल या फिर जो कलौंजी आती है वो भी लगा सकते हैं, या रफली चॉप करके गार्लिक भी आप इसमें लगा सकते हैं। इसी के साथ चॉप्ड कोरिएंडर भी हम इसके ऊपर से थोड़ा सा लगा देते हैं, जिससे पराठा हमारा देखने में और भी ज़्यादा टेम्पटिंग दिखेगा। और अभी हम इसको बेल लेते हैं। तो यहाँ पे हम हल्के हाथ से इसको थोड़ा सा फ्लैट कर लेंगे, बहुत ज़्यादा इसको हम पतला नहीं करेंगे, बस थोड़ा सा हमें इसको फ्लैट कर लेना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पराठा हमने अच्छे से बेल के तैयार कर लिया है। तो हम इसी तरह से अपने सारे पराठे बेल के तैयार कर लेंगे। तो चलिए अब हम यहाँ पे इसको सेक लेते हैं। तो ये इसको सेकने के लिए मैंने तवा गर्म होने के लिए रख दिया था। तवा भी हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। तो हम केयरफुली इसमें पराठा डाल देंगे और एक मिनट तक हम इसको ऐसे सिकने देंगे और एक मिनट के बाद हम इसको इस तरह से फ्लिप करेंगे। और अब यहाँ पे हम इसके ऊपर लगाएंगे ऑयल। तो यहाँ पे आप ऑयल, घी, बटर कुछ भी लगा सकते हैं। तो सेम इसी तरह से हम दूसरे साइड भी इसको फ्लिप करके दूसरे साइड में भी हम यहाँ पे ऑयल लगा देते हैं। और गैस का फ्लेम हम यहाँ पे लो टू मीडियम ही रखेंगे, बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखेंगे, तभी ये पराठा जो है ना हमारा एकदम क्रिस्पी एंड कुरकुरा बन के तैयार होगा। और यहाँ पे स्पैचुला से ना हम इसके साइड्स को हल्का सा ऐसे दबाते हुए हमें इसको सेक लेना है, ताकि जो पराठा है ना वो इवनली हर साइड से अच्छे से यहाँ पे सिक जाए। और आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर, पराठा हमारा एकदम क्रिस्पी, एकदम कुरकुरा बन के तैयार हो चुका है। तो आप लो टू मीडियम फ्लेम पे इसको सेकेंगे ना तो पराठा हमारा बहुत ही टेस्टी एंड क्रिस्पी एंड कुरकुरा बन के तैयार होगा। क्योंकि हमने इसमें अंदर चीज़ फिल करी है ना, इसीलिए हमें यहाँ पे इसको लो टू मीडियम फ्लेम पे सेकना है, ताकि चीज़ जो है ना वो भी अच्छे से मेल्ट हो जाए और पराठा भी हमारा एकदम कुरकुरा सेक के तैयार हो। तो यहाँ पे हमारा ये एक पराठा बन चुका है और इसी तरह से हम अपना दूसरा पराठा भी बना के तैयार कर लेंगे। और आपने देखा इसको बनाना बहुत आसान है एंड ट्रस्ट में ये पराठे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। एक बार इनको ज़रूर ट्राई करिएगा। बच्चों को तो ना ये पराठे बहुत ही ज़्यादा पसंद आते हैं, क्योंकि इसका जो टेस्ट है ना वो एकदम पिज़्ज़ा की तरह ही आता है ना, इसीलिए पराठे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होते हैं। तो यहाँ पे हमने अपना दूसरा पराठा भी सेक के तैयार कर लिया है और ये हमारे स्वीट कॉर्न चीज़ पराठा बन के तैयार हैं। आप इसका टेक्सचर लुक देख सकते हैं कि पराठे कितने ज़्यादा टेम्पटिंग बन के तैयार हुए हैं। आपको वैसे तो इसके साथ किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, बट यहाँ पे आप इसको अपनी फेवरेट चटनी या सॉसेस के साथ एंजॉय कर सकते हैं। मैं यहाँ पे आपको एक पराठा इस तरह से कट करके भी दिखाती हूँ कि हमने जो अंदर चीज़ भरी है वो अच्छे से मेल्ट हुई है या नहीं। तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा गर्म है तो मैं यहाँ पे इसके कॉर्नर को ना चाकू से कट कर रही हूँ और ये देखिए आप इसका लुक देख सकते हैं।
चीज़ भी हमारी काफ़ी अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। तो मैंने यहाँ पे इसको दही के साथ सर्व किया है। आप अपनी फेवरेट चटनी के साथ इसको एंजॉय कर सकते हैं। तो एक बार ये स्वीट कॉर्न चीज़ पराठा ज़रूर ट्राई करिए। और अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।